संदेश खाली के मामले को लेकर बीजेपी की तरफ से नियुक्त महिलाओं का एक दल संदेश खाली जाता है, जो वहां की पीड़ित महिलाओं से मुलाकात करता है, लेकिन वहां की स्थिति इस समय भी भयावह है। इस मुद्दे को लेकर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है बीजेपी के बड़े नेता और प्रदेश अध्यक्ष Jharkhand से बाबूलाल मरांडी जी। मरांडी जी, यहाँ तक कि आपने अपने Facebook के पोस्ट के जरिए भी संदेश खाली को लेकर अपनी बात रखी है। ऐसे में आपसे जानना चाहेंगे कि अन्नपूर्णा जी, जो कि सांसद भी है, मंत्री भी है और उन्हें भी भेजा गया है संदेश खाली, संदेश खाली को लेकर आपकी टिप्पणी क्या है?
देखिए, संदेश खाली कोई है कल घटना नहीं है। बंगाल में जब से ममता बनर्जी प्रदेश के मुख्यमंत्री बनी है तभी से वहाँ कोई महिलाएं कहीं भी सुरक्षित नहीं है। आए दिन आप देखते होंगे, लगता है कि पूरा बंगाल अपराधी ही चला रहे हैं और ममता बनर्जी अपराधियों के प्रति बिल्कुल मेहरबान है, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। और इसलिए लगातार आप देखिए कि जब जब वहाँ कोई चुनाव भी होता है तो उस वक्त जो भी वहाँ के तृणमूल कांग्रेस के विरोध में जो लोग हैं, जो आवाज़ उठाते हैं या फिर उनके विरोध में कोई वोट डालते हैं, वैसे लोगों को परेशान करना, तंग करना। और तृणमूल कांग्रेस से कोई भी अपराधी अगर जुड़ा हुआ है, अगर वो कोई भी गुनाह करता है, फिर उनकी भी एक प्रकार से माफ़ी नहीं करते हैं, बल्कि उनको प्रोत्साहित भी करते हैं, उनको बचाते भी हैं। इसलिए मैंने तो कहा भी है कि भाई जो कांग्रेस पार्टी कहते हैं कि हमारी वो पार्टनर है एनडीए अलायंस के, तो राहुल गांधी पूरा देश में न्याय यात्रा कर रहे हैं, तो राहुल गांधी को तो बंगाल में न्याय यात्रा करनी चाहिए। उनको पूरा देश में दिखता है कि भाई लोकतंत्र खतरे में है, तो वास्तव में अगर आज लोकतंत्र कहीं खतरे में है तो वो बंगाल में है, तो वहाँ उनको जाना चाहिए, वहाँ यात्रा करना चाहिए, संदेश खाली उनको जाना चाहिए। लेकिन वो तो यहाँ से वहाँ वो भागते रहते हैं।
शासन प्रशासन का मेल जोल है, महिलाएं पीड़ित है, चीरहरण जैसी स्थिति बनी हुई है, सामंतवादी राज नजर आ रहा है। आप इस पूरे घटनाक्रम से क्या समझ पा रहे हैं कि आखिर जो महिलाएं वहां पर हैं उन्हें न्याय कब मिलेगा?
देखिए, न्याय तो जब तक ममता बनर्जी वहाँ राज्य के मुख्यमंत्री रहेंगी तो न्याय मिलना बहुत मुश्किल है। हम लोग तो बंगाल से बिल्कुल सटे हुए हैं, जुड़े हुए हैं, वहाँ से लोग आते जाते हैं, हम लोग भी आते जाते हैं। और वहाँ की हालत जो लोग बताते हैं, जिस प्रकार से वहाँ गुंडागर्दी है, हम और आप सोच नहीं सकते हैं कि ऐसा भी होता है घर में। ऐसे कई एक घटना हुई है, और ख़ास करके जो वीकर सेक्शन के लोगों के साथ जो होता है और ही भयावह स्थिति होती है।
तो ये ममता बनर्जी जब तक रहेगी तो कभी भी वहाँ कानून की राज स्थापित नहीं हो सकती।
क्योंकि आपने ममता बनर्जी का जिक्र किया और आपने एक बात कही, क्योंकि बहुत सटा हुआ है Jharkhand, जल जंगल जमीन से जाना जाता है, आदिवासी समाज से जाना जाता है, महिलाओं की स्थिति Jharkhand में, महिलाओं की सुरक्षा Jharkhand में, क्योंकि अब तो नए मुख्यमंत्री आए और चंपई सोरेन जी आजकल एक लाइन भी बोलते हैं कि ये hemant soren 2.0 की ही सरकार है, तो सुरक्षा के लिहाज से Jharkhand कितना सुरक्षित महिलाओं के लिए?
देखिए, अभी तो तुरंत बने ही हैं hemant soren, क्या कहते हैं, चंपई सोरेन जी मुख्यमंत्री, इसलिए अभी तुरंत मैं कुछ टिप्पणी नहीं करूंगा, लेकिन मैं इतना hemant soren जी, ए, चंपई सोरेन जी से हम जरूर कहेंगे कि चार वर्षों तक Jharkhand की जनता ने जिस प्रकार से hemant soren को देखा कि पूरे राज्य दलालों के हाथों सौंप दिया था, बिचौलियों के हाथों सौंप दिया था, गुंडों के हाथों सौंप दिया था, और ये लोग सब कुछ लूटने में लोग लूटते रहे, लुटाते रहे, चाहे नदी के बालू हो, चाहे पत्थर हो, चाहे कोयला हो, जमीन हो, लोहा हो। तो हम चंपई सोरेन जी से कहेंगे कि कम से कम आपको यह अवसर मिला है, आप बड़े भाग्यशाली हैं, Jharkhand आंदोलनकारी रहे हैं, आंदोलन किए हैं शिबू सोरेन के साथ, तो Jharkhand को कम से कम इन गुंडों से मुक्त कराइए, बिचौलियों, दलाल और भ्रष्ट अफसरों से Jharkhand को मुक्त करावें, ताकि Jharkhand की जनता जिस उम्मीद के साथ 2019 में लोग सरकार बनाई थी और वो उम्मीद ना उम्मीद में बदल दिया था hemant soren जी ने, कम से कम उसको ठीक करे। बाकी हम उसकी प्रतीक्षा करेंगे किस प्रकार से वो काम करते हैं, आगे क्या होता है, इसके बाद ही आगे कुछ।
सर, किसान आंदोलन एक बार फिर से अपने पैर पसार रहा है। 2020-2021 की स्थिति सबने देखी है, लेकिन अब देखा जा रहा है कि शंभू बॉर्डर में फिर जवान और किसान आमने सामने हैं। आप एक सीनियर लीडर हैं, आप इस पूरे घटनाक्रम को किस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, पहले मैं तो कहूँगा ये किसान आंदोलन नहीं है, ये विशुद्ध रूप से ये वैसे लोग हैं जिनको लोकतंत्र पर विश्वास नहीं है, वैसे लोग आंदोलन कर रहे हैं। पहले भी लोगों ने किया था, जीत पर अड़े हुए थे, सड़कों को काफ़ी कई एक महीनों तक ये लोगों ने बंद रखा था। इस बार भी उसी प्रकार की इनकी डिमांड है और इसलिए मैंने कहा कि ये बिल्कुल तानाशाह लोग हैं, इनको लोकतंत्र पर विश्वास नहीं है। अरे भाई, अगर आपको लगता है कि मोदी सरकार ये काम नहीं कर रहा है, आप लोकतंत्र पर विश्वास कर रहे हैं, तो देश भर घूमिए, किसानों को जगाइए, सरकार बदल दीजिए, और फिर आपको जो कानून बनाना है, जो कानून रद्द करना है वो रद्द करिए, जो बनाना है वो बनाइए।
किसकी मंशा है इस पूरे किसान आंदोलन के पीछे?
नहीं, मैं कह सकता हूं कि जिस प्रकार से लोग आंदोलन कर रहे हैं तो निश्चित रूप से इसमें विदेशी ताकतें लगी हुई है।
भारत, विकसित भारत को बांधते हुए वो देखना नहीं चाहते। मोदी जी की लोकप्रियता से लोग डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं, दुनिया की जो बड़ी ताकत है, जिसको भारत कमज़ोर करना चाहते हैं भारत को। तो वैसे जितने भी तत्व तत्व हैं, चाहे वो कहीं ना कहीं पाल रहे हैं खालिस्तानी तत्व भी, तो वो सारे वैसे जो तत्व है इसमें लोग शामिल है।
एक आखिरी लेकिन सबसे ज़रूरी सवाल, आप Jharkhand से आते हो और अभी आपके Jharkhand में कैबिनेट मंत्रियों की शपथ होने जा रही है, लेकिन सवाल ये है कि खलबली मचनी शुरू हो गई है। कांग्रेस के खेमे की बात करें तो कई विधायक नाराज है क्योंकि उनको मंत्री पद नहीं दिया गया और ऐसे में खबरें आ रही है कि दिल्ली का रुख कर सकते हैं। क्या देख रहे हैं इस पूरे मामले को लेकर आप?
देखिए, अभी मैंने कुछ देखा भी नहीं है, कुछ मैंने सुना भी नहीं, आप ही से मैं सुन रहा हूँ। अभी मंत्रिमंडल बनने दीजिए, काम करने दीजिए।
लेकिन ये गुटबाजी आपस में गुट, गठबंधन और फिर गुटबाजी।
अब उनके घर में क्या हो रहा है ये तो हम नहीं बता सकते ना, लेकिन नाराज़गी स्वाभाविक होगी जब काम भी नहीं हो रहा है। आज जो सरकार बनी पिछले चार वर्षों में भी कमाने में लोग लग गए और बेचारा जो नहीं कमा पा रहे हैं तो स्वाभाविक है उनके मन में तकलीफ होगी।
तो चलिए, बड़े मुस्कुराते हुए बाबूलाल मरांडी जी अपनी बात रख रहे हैं। Jharkhand से आते हैं, बड़े नेता हैं, आदिवासी समाज का नेतृत्व करते हैं और प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका में है। ऐसे में इनका साफ तौर पर कहना है कि जिनके हाथ अभी तक मलाई नहीं लगी है वो काफी परेशान नजर आ रहे हैं। बहरहाल अभी देखना दिलचस्प होगा कि कांग्रेस खेमे की गुटबाजी अगर दिल्ली पहुंचती है तो इसका असर Jharkhand पर कितना पड़ता है। कैमरा पर्सन दुर्गेश के साथ मैं भावना, News 11 Bharat, Delhi।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें BELL ICON. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।